हेलो स्टूडेंट, मैं पवन भमोरिया उड़ान डिजिटल के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूँ। आज हम फिजिक्स का चैप्टर नंबर थ्री जो है विद्युत धारा करंट इलेक्ट्रिसिटी के ऑब्जेक्टिव देखेंगे। स्टार्ट करते हैं हम। ये जो हमारा चैप्टर है ये टू मार्क्स का इसका वेटेज है ऑब्जेक्टिव के लिए। बहुत आसान सा चैप्टर है, बहुत सिंपल सिंपल लॉजिक वाले क्वेश्चन आते हैं इसमें। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है choose the correct answer option, सही विकल्प चुनकर लिखिए। तो पहला क्वेश्चन है, धातुओं में धारा का प्रवाह किसके कारण होता है? करंट फ्लो इन मेटल्स। तो करंट फ्लो किसके कारण होता है? तो आप जानते हैं कि जो भी मेटल्स है, जो भी धातुएँ हैं, उनमें धारा का जो प्रवाह होता है बेटा, किसके कारण होता है? मुक्त इलेक्ट्रॉन, फ्री इलेक्ट्रॉन के कारण होता है। तो हमारा यहाँ पर आंसर होगा free electron, free free electron या फिर मुक्त इलेक्ट्रॉन। तो मुक्त इलेक्ट्रॉन के कारण क्या होता है? धारा का प्रवाह होता है धातुओं में। सेकंड क्वेश्चन लेते हैं हम। एक तार का विशिष्ट प्रतिरोध निर्भर करता है। The specific resistance of a wire depends upon. ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, इस साल आ सकता है। तो ये जो स्पेसिफिक रेजिस्टेंस है वो किस पर डिपेंड करता है? वो डिपेंड करता है, आपको पता है, मटेरियल पर, मटेरियल ऑफ सब्सटेंस, पदार्थ पर निर्भर करता है। पदार्थ किससे वो बना है हमारा वायर, उस पर डिपेंड करेगा किसी भी तार का विशिष्ट प्रतिरोध। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है, एक तार को खींचकर उसकी लंबाई दुगनी कर दी तो प्रतिरोध कितना होगा? On double the length of a wire by stretching it, it is resistance will be. तो याद रखेंगे जब भी ऐसा क्वेश्चन आए आर समानुपाती एल स्क्वायर होगा। अगर हमने इस लंबाई को क्या किया, डबल किया, तो डबल किया तो R proportional to L square, तो टू एल का होल स्क्वायर हो जाएगा और टू एल का होल स्क्वायर का मीनिंग है कि फोर एल स्क्वायर हो जाएगा। तो जो रेजिस्टेंस है, नया रेजिस्टेंस, वो फोर टाइम हो जाएगा। तो न्यू रेजिस्टेंस जो है वो पुराने रेजिस्टेंस का फोर टाइम्स हो जाएगा। तो याद रखेंगे यहाँ पर बोला है तार को खींचा, उसकी लंबाई जो है उसको डबल कर दिया तो रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, फोर टाइम्स हो जाएगा, फोर आर के इक्वल हो जाएगा। विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है? मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है बेटा ये, इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि <clears throat> unit of specific resistance, specific resistance की यूनिट होती है ohm into metre, ohm into metre, ohm गुणित मीटर होती है विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है ओमीय प्रतिरोध है, ohmic resistance R, ohmic resistance कौन सा ओमिक रेजिस्टेंस है जिस पर ओम्स लॉ अप्लाई होता है? तो मेटल्स पर ओम का लॉ अप्लाई होता है। अगर मेटल्स पर ओम का लॉ अप्लाई होता है तो ये आएगा हमारा आंसर तांबे का तार, कॉपर वायर। बाकी ये जो तीनों हैं ये भी अपने आप में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन माने जाते हैं। कौन अनओमिक प्रतिरोध है? Unohmic resistance R, unohmic resistance में PN junction, light emitting diode और ट्रांजिस्टर, ये तीनों आते हैं। तो अगर हम बात करें इस क्वेश्चन का आंसर तो हमारे पास इस क्वेश्चन का आंसर होगा कॉपर वायर। लेकिन अगर हम बात करें अनओमिक रेजिस्टेंस तो अनओमिक रेजिस्टेंस में हमारे आंसर ये तीनों हो जाएंगे, वन टू एंड थ्री। तो ये कब होंगे? अनओमिक के। और ओमिक का केवल एक ही आंसर है और वो कौन सा आंसर है हमारा? Answer number four. Next question लेते हैं हम। ताप बढ़ाने पर प्रतिरोध घटता है, तो किसका ताप बढ़ाने से प्रतिरोध घटेगा? Resistance decrease on increasing in temperature, increasing the temperature. तो टेम्परेचर अगर हम राइज करते हैं, इंक्रीज करते हैं, तो किसका रेजिस्टेंस डिक्रीज होता है? मेटल्स का, कंडक्टर्स का और एलॉय का, या फिर सेमीकंडक्टर का। तो आप जानते हैं कि टेम्परेचर इंक्रीज करने से कंडक्टिविटी इंक्रीज होती है और रेजिस्टेंस डिक्रीज होता है, वो होता है सेमीकंडक्टर का या फिर अर्धचालक का। तो अर्धचालकों का ताप बढ़ाने से प्रतिरोध घटता है, सेमीकंडक्टर का रेजिस्टेंस डिक्रीज होगा टेम्परेचर राइज करने से, इंक्रीज करने से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी अतिचालक पदार्थ की चालकता होती है। अतिचालक पदार्थ किसको बोलते हैं हम? सुपर कंडक्टर मटेरियल क्या होता है? जिसका रेजिस्टेंस जीरो हो, और रेजिस्टेंस जीरो होगा तो वन बाय जीरो का मीनिंग है इनफाइनाइट। जो हमारी कंडक्टेंस है या कंडक्टिविटी है वो कितना हो जाएगा? इनफाइनाइट हो जाएगा। तो आंसर होगा अनंत या इन्फिनिटी। यही क्वेश्चन अगर रेजिस्टेंस के लिए पूछे तो हमारा आंसर तब होगा जीरो या नील। तो जीरो होगा रेजिस्टेंस और कंडक्टिविटी इनफाइनाइट होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो प्रतिरोधों के श्रेणीक्रम संयोजन में प्रत्येक प्रतिरोध में क्या समान होता है? अगर दो रेजिस्टेंस लिए और उनको हमने इस टाइप से सीरीज में कनेक्ट कर दिया, एक आर वन है दूसरा are to है, तो आप जानते हैं इसमें करंट जो है वो सेम रहता है। तो यहाँ पर हमारा आएगा आंसर, करंट जो है वो सेम रहेगा, धारा विद्युत धारा एक समान होती है। यहीं पर मैं एक और क्वेश्चन आपको बताना चाहता हूँ। सेम क्वेश्चन अगर पैरेलल समांतर क्रम का आता तब हम बोलते कि वहां पर विभव अंतर पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो क्या होता है? सेम होता है, विभवांतर सेम होता है। लेकिन ये कब आएगा? जब हमारा जो कॉम्बिनेशन है वो होगा पैरेलल। लेकिन हम पैरेलल की बात अभी नहीं कर रहे हैं। अगर हम पैरेलल की बात नहीं कर रहे हैं तो हमारा आंसर होगा करंट या धारा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। विद्युत सेल स्रोत है, तो विद्युत सेल किसका स्रोत है? इलेक्ट्रिकल सेल सोर्स is, तो किसका सोर्स होता है? आप जानते हैं कि एनर्जी का होता है, तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी या विद्युत ऊर्जा। तो हमारा यहाँ पर आंसर हो जाएगा विद्युत ऊर्जा। तो विद्युत ऊर्जा इसका प्रॉपर सही आंसर है इलेक्ट्रिकल एनर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं हम। क्वेश्चन नंबर टेन है, किसी सेल का विद्युत वाहक बल किस पर निर्भर करता है? ईएमएफ ऑफ सेल। तो ईएमएफ ऑफ सेल जो है वो डिपेंड करता है एक तो इलेक्ट्रोलाइट पर, कौन सा इलेक्ट्रोलाइट है और उसकी क्या नेचर है। तो हमारा आंसर होगा यहाँ इलेक्ट्रोलाइट, आंसर इलेक्ट्रोलाइट। तो ईएमएफ ऑफ सेल डिपेंड करता है इलेक्ट्रोलाइट पर एंड नेचर ऑफ इलेक्ट्रोलाइट, विद्युत अपघट्य और उसकी प्रकृति, नेचर ऑफ इलेक्ट्रोलाइट, विद्युत अपघट्य और उसकी प्रकृति, विद्युत अपघट्य याद रखेंगे तो विद्युत अपघट्य और उसकी प्रकृति पर निर्भर करता है EMF of cell. Next question लेते हैं। किरचॉफ का प्रथम नियम अनुकूल है, तो किसको फॉलो करता है किरचॉफ का प्रथम नियम? Kirchhoff's first law favourable of, first law जो है वो बात करता है चार्ज की, चार्ज के कंजर्वेशन की। तो ये फेवर <coughs> फेवरेबल जो अनुकूल की बात की है वो किसकी बात की है? चार्ज की। तो याद रखेंगे इसमें कौन सी मटी, ये कौन सी क्वांटिटी जो है वो कांस्टेंट होती है, तो चार्ज जो होता है वो कांस्टेंट होता है। तो यहाँ पर हमारा आंसर होगा कि ये आवेश संरक्षण, चार्ज कंजर्वेशन पर डिपेंड करता है, आवेश के संरक्षण पर निर्भर करता है, आवेश का संरक्षण या चार्ज का कंजर्वेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सेल का आंतरिक प्रतिरोध घटाया जा सकता है। तो इंटरनल रेजिस्टेंस जो है उसको अगर हमको कम करना है, internal resistance of a cell can be decreases by, तो आप जानते हैं कि वो जो इलेक्ट्रोड <coughs> दो इलेक्ट्रोड है उन इलेक्ट्रोड के बीच का जो डिस्टेंस होता है एल होता है, और आर जो है वो एल के क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। अगर इस लेंथ को, इनके बीच के डिस्टेंस को अगर हम डिक्रीज कर दे, लेंथ डिक्रीज हो जाएगा तो रेजिस्टेंस भी क्या हो जाएगा, डिक्रीज। मतलब डिस्टेंस बिटवीन इलेक्ट्रोड को अगर हम डिक्रीज करते हैं तो हमारा रेजिस्टेंस भी क्या हो जाएगा, डिक्रीज। दोनों इलेक्ट्रोड के बीच की दूरी जो है उस दूरी को अगर हम क्या कर दे, कम कर दे, तो प्रतिरोध भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो इसका आंसर होगा कि हमको दो इलेक्ट्रोड के बीच के डिस्टेंस को, इलेक्ट्रोड के बीच का डिस्टेंस डिक्रीज करना पड़ेगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है फिल इन द ब्लैंक्स, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो इसका हम पहला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अगर आपने करंट इलेक्ट्रिसिटी पढ़ा है तो उसका सबसे सरल और इजीएस्ट क्वेश्चन है।
डैश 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 के नियम अनुसार किसी चालक की भौतिक अवस्था में परिवर्तन न हो तो उसमें धारा जो है उसके सिरों पर आरोपित विभवांतर के समानुपाती होता है। इसका मीनिंग है वी समानुपाती आई और आई समानुपाती वी। ये कौन सा लॉ है? तो आप जानते हैं ये ओम्स लॉ है। According to the law of dash dash dash, if there is no change in the physical state of a conductor then the electric current flow in it is directly proportional to the applied potential difference across its ends. तो ये ओम्स लॉ है, ओम का नियम है। तो यहाँ पर हमको राइट करना पड़ेगा ओहम, ओम, और यहाँ पर राइट करेंगे O H M, Ohm's law. Next question लेते हैं। क्वेश्चन है हमारा, किसी चालक का प्रतिरोध उसकी लंबाई बढ़ाने पर क्या होता है? आप जानते हैं कि जो रेजिस्टेंस होता है वो लेंथ के क्या होता है, directly proportional. The resistance of a conductor become dash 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 on increasing its length. तो अगर इसकी लेंथ इंक्रीज करते हैं तो रेजिस्टेंस भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। तो यहाँ पर आएगा इंक्रीजेस और यहाँ आएगा बढ़ाने पर बढ़ता है। तो अगर हम किसी चालक की लंबाई बढ़ाते हैं तो उसका प्रतिरोध बढ़ जाता है। किसी चालक के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल कम करने पर उसका प्रतिरोध, तो आर जो है, रेजिस्टेंस जो है वो लेंथ के directly proportional and area of cross section के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। लेंथ इंक्रीज करेंगे रेजिस्टेंस इंक्रीज हो जाएगा, और अगर हम एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन को डिक्रीज करते हैं तो रेजिस्टेंस इंक्रीज हो जाएगा। क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, the resistance of a conductor when its cross sectional area is reduce. अगर area of cross section reduce होगा तो रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। तो आर यहाँ भी इंक्रीज होगा। बेटा किसी चालक के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल को अगर हम कम करते हैं तो कम करने से प्रतिरोध क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो हमारा आंसर होगा बढ़ता है, प्रतिरोध बढ़ता है, इंक्रीज होता है। धात्विक चाल का चालक का ताप बढ़ाने पर डैश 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 है। On increasing the temperature of a metallic conductor, धात्विक चालक का ताप बढ़ाने पर क्या होगा? अगर हम चालक का ताप बढ़ाते हैं तो उसका रेजिस्टेंस क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है। तो अगर टेम्परेचर राइज करते हैं तो रेजिस्टेंस इंक्रीज होता है और चालकता घटती है। तो ताप बढ़ाने पर हम लिखेंगे प्रतिरोध घट, सॉरी प्रतिरोध बढ़ता है। प्रतिरोध क्या होगा, बढ़ेगा। रेजिस्टेंस क्या होगा, इंक्रीज होगा।
अगर यहाँ कंडक्टेंस की बात करें तो कंडक्टेंस क्या हो जाएगा, कंडक्टिविटी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। तो ताप बढ़ाने से, टेम्परेचर राइज करने से प्रतिरोध इंक्रीज होता है, प्रतिरोध बढ़ता है और उसका जो हमारा रेजिस्टेंस है वो इंक्रीज होगा और जो कंडक्टिविटी है वो डिक्रीज होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत वितरण संबंधी किरचॉफ का प्रथम नियम खालिस्तान के संरक्षण का नियम है। ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, ये दोनों first law and second law किस पर बेस्ड है। फर्स्ट लॉ जो है वो किस पर बेस्ड है, तो वो चार्ज के कंजर्वेशन पर, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज। तो याद रखेंगे चार्ज कंजर्वेशन आवेश संरक्षण के सिद्धांत पर काम करता है, जबकि जो सेकंड लॉ है वो सेकंड लॉ एनर्जी कंजर्वेशन पर डिपेंड करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन शायद वही है, नहीं। मिश्र धातु का विशिष्ट प्रतिरोध क्या होता है तथा प्रतिरोध ताप गुणांक क्या होता है। जितनी भी एलॉय होते हैं, मेटल होते हैं, तो उनका रेजिस्टेंस जो है, तो रेजिस्टेंस, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, तो इनका स्पेसिफिक रेजिस्टेंस जो है हाई होता है, मतलब उच्च होता है। लेकिन इनका प्रतिरोध ताप गुणांक जो है वो कम होता है या ऋणात्मक होता है, कम या ऋणात्मक दोनों आ जाएगा। Specific resistance of alloy are high, उच्च होता है, and the resistance temperature coefficient is, या तो हम लिखेंगे लो और नेगेटिव, नेगेटिव भी होता है और लो भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत धारा संबंधी किरचॉफ का द्वितीयक नियम खालिस्तान के संरक्षण पर आधारित है। Kirchhoff second law of electric current is based on the conservation of law of, तो अभी बताया मैंने, ये एनर्जी कंजर्वेशन पर डिपेंड करता है। तो एनर्जी मतलब ऊर्जा के संरक्षण पर आधारित होता है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये दोनों, फर्स्ट लॉ आवेश मतलब चार्ज कंजर्वेशन और सेकंड लॉ जो है वो एनर्जी कंजर्वेशन पर डिपेंड करता है। क्वेश्चन एट है, कम ताप पर किसी पदार्थ की प्रतिरोधकता के एकाएक शून्य हो जाने की घटना को हम क्या कहते हैं? The phenomena of sudden drop is in resistivity of a material to zero at low temperature is called. आपने पढ़ा है कि अगर हम एक तार का प्रतिरोध या एक चालक का प्रतिरोध, कंडक्टर का रेजिस्टेंस टेम्परेचर इंक्रीज करते तो इंक्रीज होगा, टेम्परेचर डिक्रीज करते तो डिक्रीज होगा। डिक्रीज करते करते अगर आर की वैल्यू जीरो हो जाती है, इस कंडीशन को क्या बोलते हैं, इस फिनोमिना को क्या बोलते हैं? तो इस फिनोमिना को हम हिंदी में बोलते हैं अतिचालकता, और यहीं पर इसको बोलेंगे सुपर कंडक्टिविटी, सुपर कंडक्टिविटी।
तो सुपर कंडक्टिविटी एक ऐसी कंडीशन, एक ऐसा फिनोमिना है जब रेजिस्टेंस जीरो हो जाता है एंड कंडक्टेंस और कंडक्टिविटी इनफाइनाइट हो जाती है, प्रतिरोध शून्य हो जाता है और चालकता अनंत हो जाती है। ओम के नियम का वी आई ग्राफ एक डैश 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 होता है। The V I graph of Ohm's law is a dash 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 it occurs. तो अगर हम वी एंड आई को इस टाइप से प्लॉट करें, यहाँ पर वी राइट किया, यहाँ आई राइट किया, तो हमको एक लाइन मिलती है, सिंपल सी लाइन मिलेगी, तो स्ट्रेट लाइन आएगा इसका आंसर, सरल रेखा प्राप्त होता है। वी आई ग्राफ जो है वो क्या मिलेगा हमें, सरल रेखा, straight line, straight line. Next question लिखते हैं, धारा घनत्व का एसआई मात्रक क्या है? करंट डेंसिटी का एसआई यूनिट क्या है? करंट डेंसिटी को हम डिनोट करते हैं जे से and J is equal to I by A होता है। आई बाय ए होता है, आई जो है उसकी यूनिट होती है एम्पियर और ए की होती है एरिया मतलब मीटर स्क्वायर, तो एम्पियर पर मीटर स्क्वायर इसकी इकाई होगी। धारा घनत्व का सूत्र होता है विद्युत धारा बटे क्षेत्रफल। धारा जो है उसका मात्रक एम्पियर होता है और क्षेत्रफल का मीटर वर्ग, तो मात्रक हो जाएगा एम्पियर प्रति मीटर का वर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर दीजिए। बेटा ये जितने भी हम क्वेश्चन सिलेक्ट करके लाए हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको आपके एग्जाम में मिलेंगे। हम, मेरा ये दावा है कि जो 28 क्वेश्चन आएँगे, वैसे तो मैं कवर कर रहा हूँ कि पूरे 28 क्वेश्चन आपके इस class में से ही आ जाए, फिर भी हमारा दावा है कि 25 टू 26 क्वेश्चन हमारी पूरी क्लासों में से ही आएँगे। तो अगर आप 10-15 क्लासें अटेंड करें, बहुत ज़्यादा लंबी तो नहीं होती, 30-35 मिनट की होती है, तो आपको पूरे 28 मार्क्स लाने में बहुत आसानी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर दीजिए, answer in one word और वन सेंटेंस। फर्स्ट क्वेश्चन है, एक चालक तार में धारा प्रवाह करने पर उसमें कितना आवेश रहता है? What is the charge in a conducting wire when current flow in it? अगर करंट का फ्लो हो रहा है तो इसमें चार्ज कितना होता है? तो हमारा आंसर होगा चार्ज होता ही नहीं है, तो चार्ज होगा इसका जीरो, कोई आवेश नहीं होता, आवेश जीरो होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड है, विद्युत धारा की दिशा क्या है? अब विद्युत धारा की दिशा, what is the direction of electric current, इसके मैं दो आंसर लिख सकता हूं। फर्स्ट, जो धारा होती है, जो करंट होता है, वो high voltage to low voltage flow करता है, high voltage to low voltage, उच्च विभव से निम्न विभव की ओर धारा का प्रवाह होता है। या फिर हम दूसरा आंसर एक और लिख सकते हैं कि जिधर इलेक्ट्रॉन का फ्लो होता है उसके विपरीत, मतलब opposite to flow of electron, Opposite to flow of electron. Opposite to flow of electron होगा, या फिर हम बोलें कि इलेक्ट्रॉनों के विपरीत दिशा में। तो इसके दो आंसर हो सकते हैं, उच्च विभव से निम्न विभव की ओर या फिर इलेक्ट्रॉनों की प्रवाह के विपरीत दिशा में। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक। तो अभी बताया था थोड़ी देर पहले मैंने, विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक ओम इंटू मीटर होता है, ओम गुणित मीटर होगा। ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, शायद इस साल का सबसे आईएमपी क्वेश्चन हो सकता है, 223 में ये छपने वाला है। क्वेश्चन है, किरचॉफ का प्रथम नियम अभी बताया मैंने, कंजर्वेशन, कौन सा कंजर्वेशन, तो हम बोल सकते हैं चार्ज कंजर्वेशन। तो चार्ज कंजर्वेशन पर डिपेंड करता है किरचॉफ फर्स्ट लॉ और सेकंड लॉ एनर्जी कंजर्वेशन पर। तो ये इसका आंसर होगा फर्स्ट, मैं यहाँ पर राइट कर देता हूँ charge conservation, charge conservation and second होगा एनर्जी कंजर्वेशन, ऊर्जा संरक्षण। तो ये दोनों क्वेश्चन, ये तीनों क्वेश्चन जो आए हैं बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, क्या किरचॉफ के नियम एसी एंड डीसी दोनों के परिपथों पर लागू होते हैं? Are Kirchhoff law applicable in both AC and DC circuit? तो आंसर होगा यस, ये दोनों पर लागू होता है। हाँ, ये दोनों पर अप्लाई होगा किरचॉफ लॉ, ये एसी पर भी अप्लाई होता है और डीसी पर भी। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, टू मार्क्स का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है बेटा। केवल ये ऐसा नहीं कि एक सिंगल क्वेश्चन है जो एक ऑब्जेक्टिव में आएगा हम रट लेंगे। आपको देखिए क्या क्वेश्चन दिया है, दो बल्ब है 25 वाट एंड 100 वाट, इसका आपसे पूछा है किसका प्रतिरोध अधिक होगा। टू बल्ब आर मार्क्ड, उन पर लिखा हुआ है 25 watt 100 watt, which one will have more resistance. अब आप जानते हैं कि हमारे घरों में जो सर्किट है उसमें जो कनेक्शन होता है वो कैसा होता है, तो पैरेलल कनेक्शन होता है, और पैरेलल होता है तो पैरेलल में क्या होता है, वोल्टेज कांस्टेंट होता है। अगर वोल्टेज कांस्टेंट है तो हम फार्मूला यूज करेंगे P is equal to V square by R. Power का यही फार्मूला होता है, P is equal to V square by R. जब वोल्टेज कांस्टेंट है तो हम राइट कर सकते हैं P proportional to R. अब जिसका पावर या तो R proportional to R proportional to one by P, जिसका पावर हाई होगा उसका रेजिस्टेंस लो होगा। तो आपसे यही पूछा है कि भाई दो बल्ब है 25 वाट तो इसका रेजिस्टेंस और 100 वाट किसका रेजिस्टेंस हाई होगा, तो 25 वाट जो बल्ब है उसका रेजिस्टेंस हाई होगा क्योंकि उसकी पावर जो है वो लो है, तो जिसकी पावर लो है उसका रेजिस्टेंस हाई होगा। यहाँ पर पावर एंड रेजिस्टेंस में रेसिप्रोकल रिलेशन है, सेम क्वेश्चन अगर बोल देते कि बेटा ये दोनों बल्ब सीरीज में कनेक्टेड है तब क्या होता, तो अगर आपको बोलते कि सीरीज में कनेक्टेड है तब ये फार्मूला नहीं लगता पावर का। देन फार्मूला कौन सा यूज होता है, मैं अलग कलर से राइट कर लेता हूँ। फार्मूला यूज होता है P is equal to I square R, और यहाँ पर P जो है वो R के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। इस टाइम पर 100 वाट जो वाला जो बल्ब होता है उसका रेजिस्टेंस हाई होता। तो ये बहुत अच्छा लॉजिकल क्वेश्चन है, ये कब कौन सा आंसर हमको राइट करना है। अगर कुछ नहीं दिया इसका मतलब अभी हमारे घरों की बात हो रही है और घरों में हम पैरेलल कनेक्शन की बात करते हैं और पैरेलल में वोल्टेज कांस्टेंट होगा तो वोल्टेज कांस्टेंट होगा तो हम ये यूज़ करेंगे P is equal to V square by R, और यहाँ से P is inversely proportional to R आ जाएगा। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 1 किलो वाट एंड जूल में क्या रिलेशन है, what is the relation between 1 kilo watt hour and joule. तो पहली बात तो 1 किलो वाट जो है वो किसकी यूनिट है, तो ये एक याद रखेंगे किसकी इकाई है, एनर्जी की, और एनर्जी की इकाई है, ऊर्जा की इकाई है। आपको इनमें रिलेशन लिखना है। तो 1 kilo watt hour is equal to 3.6 into ten to the power six joule, या फिर इसको कोई इस टाइप से भी लिख सकता है 36 into ten to the power five joule. और ये हमको आना चाहिए, कैसे आया बेटा, 1 किलो वाट तो 1 किलो वाट आर लिखा है तो 1 किलो का मीनिंग होता है 1000, वाट की जगह वाट आ जाएगा, आर मतलब कितने सेकंड, तो इतने सेकंड। अब बचा क्या हमारे पास, वाट और सेकंड, और वाट इंटू सेकंड को हम क्या लिख सकते हैं, जूल। तो ये बन जाएगा जूल, और ये हो गया 36 into ten to the power five joule. याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि 1 किलो वाट और जूल में क्या रिलेशन होता है। तो किलो वाट आर जो है वो पहली बात तो किसकी यूनिट है, किलो वाट आर यूनिट है हमारे एनर्जी की, और इनमें रिलेशन होता है 3.6 into ten to the power six. Question number 9 है हमारा, विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक। तो पावर जो है इलेक्ट्रिकल पावर, इसका <clears throat> एसआई यूनिट वाट होता है, याद रखेंगे, इसका एसआई यूनिट वाट होता है। इसी को हम जूल पर सेकंड भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं, जूल पर सेकंड, याद रखेंगे जूल पर सेकंड या फिर वाट, ऐसा यूनिट होता है हमारे विद्युत शक्ति का। क्वेश्चन नंबर 10 है, श्रांति काल का मान किस पर निर्भर करता है? तो श्रांति काल किस पर डिपेंड करता है, on factor does the value of critical time depend. तो क्रिटिकल टाइम किस पर डिपेंड करता है? क्रिटिकल टाइम को हम टाउ से डिपेंड डिनोट करते हैं, और ये जो है दो चीज़ों पर डिपेंड करता है, एक तो टेम्परेचर पर डिपेंड करता है और सेकंड ये डिपेंड करता है मटेरियल पर।
अगर ये मटेरियल पर डिपेंड करता है मतलब ये तापमान पर निर्भर करता है और दूसरा पदार्थ पर भी निर्भर करता है। तो याद रखेंगे कि श्रांति काल दो चीजों पर निर्भर करता है, एक ताप टेम्परेचर और दूसरा मटेरियल। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन, अनुगमन वेग और विद्युत क्षेत्र में क्या संबंध है? तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी जो है वो इलेक्ट्रिकल <clears throat> मतलब फील्ड इंटेंसिटी जो होती है, विद्युत क्षेत्र जो होता है उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो याद रखेंगे ये रिलेशन होता है VD and intensity of electric field. Thank you. आज का हमारा सेशन कैसा लगा आप हमें बताएँ। अगर अच्छा लगा तो लाइक करें और इसको शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इसको पढ़ सकें और बच्चों का जो एग्ज़ाम है उसमें अच्छे से अच्छे नंबर आ सके। अगर आपके पास कोई डाउट है तो बिल्कुल हमको हमारे कमेंट बॉक्स में डाउट, जो डाउट है, कोई न्यूमेरिकल है जो आपको प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है फिजिक्स और केमिस्ट्री, तो हमको हमारे कमेंट बॉक्स में लिखिए, हम उसका सॉल्यूशन लेकर जल्द हाजिर होंगे। Thank you.